अच्छा आज की जो वीडियो है उसके दर कुछ चीज़ें और बताने जाऊंगा जो इसकी टिप्स हैं और इसकी कुछ ट्रिक्स हैं कि सपोस्ट कर रहे हैं कि आपके पास वही सरकेड़ है जो कि अभी हमने प्रीवेस वीडियो में मनाया था अब होता क्या है अब बाइडिफॉल या बाइडिफॉल गरम मुझसे कोई कनेक्शन गलत हो जाता है ठीक है यह वाला जो कनेक्शन है वह गलत हो गया आप इसको आपन किस तरीके से करेंगे आपके पासे सोल्डर है सबसे पहले तो देखने कि गरम हुआ है या नहीं हुआ सब्सक्षरा वाण मेरा सब्सक्रान सब्सक्रांव हो जाएं चक्रिक एंज़ें हैं तो आप नहीं कूछ जगह सोल्डर रखना तो इस फड़ीदेश रखना िısको प्रेस करेंगे तो आपके प्रेस किसी बी तरफ जहां पर अब्रवद ऑफसे ऐसे कर्लें नहींग applicator करूंगा करें एक यरुँ गरम हो रहा है कि जी अच्छे से देख लेंँगे बड़र बड़ित रड़ कि लगजड़ में बड़ को अच्छा कि चीम और अब छीक से खयर दर्म हूँ नहीं मैं आपको उस्षिर बताना चाह veo कि इस तरीके से करेंगे आप नहाँ पर रखा इसको तरीके से प्रेस करेंगे निकल गया कि अगर नहीं निकलता तोी दिदिया-अप्रब्राइब wszystkie आ जाएगी ठीक है अभी बाकी रूरी सी सोल्डिंग इस तरह मैंने बताया कि आपके ओपर डिपेंड करते हैं कि आप इसको सोल्डिंग को कैसे निकालते हैं तो बैस मैं वही बताना चाहरू ताके कुछ इश्यू हो तो आप उसको निकाल सकेंगे ईजी नी तो आलमोस मेरी जो सोल्डिंग है वह रड़ गई है एक चोटी सी और चीज रह गई इसको भी तरह निकाल देते हैं हुग है खुथ है तो यहां पर मेने ढूपना सोल्डर आइलन है उसकी है खे सेout इस तरीके से मैं ने यहां फूंहर दिया था आप यहां पर देखेंगे कि यह चीज मेरी कि कि अलग अ का Will ok हो गईह ठीख है तो सिस तरीके सावने देखना कि आप जो चीज़ मोगी तरीके से रखींगे ठीक कि अब लुसी चीज किया है वही चीज घर आको म्हशकर आपका नहीं करने कि देखने आधिभ्ध आपकी चीज़ में परपाइंच हो रही है कि उस एंगल के ऊपर आपने रख्के अपना सोल्डर आइरें को सब्सक्राइब करना है जिस तरीके से मैं यूज कर रहा हूं वो मैं अपने एंगल के मताबिक कर रहा हूं एंगल का मतलब यह है कि है आपके सानी होगी अगर आप इसको लोड़ते हैं जो भी करते हैं यह उसकर आराम से अब है क्लें के मैं अब चारा वाँ कि मैं ने हैं यह दिन निप को रखने से यार रखे कि आप को यई करना हूं एधर लेकिन आपने वह इसमाने वह दो वो चीज़ें इस्तामाल हो जाएंगी ठीक है इसको मैंने हाँ पर पकड़ के रखा और यहां से असर में निकल गया है ता कि इसको साफ कर लिया मैंने और यहां पर देखेंगे मेरा जो वायर है वह असल में इसके साथ लिपड़ गया है इसको आपिन करने के लिए आपको वही काम करना है सोल्डर रखा आपने और हल्का सा प्रेस करेंगे तो आपके पास वो चीज ऑपिन हो जाएगी ऑपिन हो गई है ठीक है दुबारा रखते हैं इसको यहाँ पर कोशिश करेंगे कि अब इस बार यह ना निकले यह भी भी हलका सा लूज है तो इसको करने के लिए हम करते क्या है सुल्डर रूँगा मैं यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा पहले यहाँ पीछे से कनक कर दूँगा एक मरता पास बीच में कनक कर दूँगा कुछ इस तरीके से ठीक है अब यहाँ पर इसको मैं कुछ इस तरीके से कर दूँगा तो यह मेरा यहाँ पर जॉइंट हो गया है और मॉस्ट फिर से निकल गया है तो इसको मैंने इसकी निप के ओपर जो इसकी जो निप थी मैंने इसकी ओपर इसको रखके सोल्ड कर दूँगा तो इसकी जो वीडियो में पर पाद है वह में पर पास सारा का सारा यहीं कि आपको डायोड वगरा आइसीज वगरा इसको पूल्ड करना पड़ता है ठीक है तो यहां करते हैं हम एक में अपने अपने पर शुर्ण साफ कर लूँ ताके मुझे कोई इश्यू ना हुआ गए अगर किसी को भी यह इश्यू है तो सबके घरों में फाइल होती है ठीक है उससे आपने पर हलका साफ कर दींगे तो आपके पास साफ भी हो जाएगी और अच्छे से वह वर्ग भी करेंगी यह इस्यू मेरे साफ बहुत आता है तो मैं यह काम करता रहता हूं आथ के हाथ तो यह काम ने कर लिए साफ कर लिए इसको निभ ठीक है अम आजाते हैं डायोड की कनेक्शन गे ओपर अभी मुझे इसमें नहीं पता पॉलिटिव नेगेटिव क्या है क्या मेरा में काम है व तो मेरा कौन सा है पॉलिटिव है यह वाला ठीक है और यह वाला मेरे पास है नेगेटिव तो मैं इसको इस तरीके से लगाऊंगा कि थोड़ा सा कुछ सुरत साही दिखे मुझे सर्किट अपना इसको मैंने यहां रखा और मैंने यहां से इसको पीछे की तरफ आपन कर दि तो आप देखेंगे तो आपके पास एक लग यह यहां गई है यह आ गई है अब आप क्या करें थोड़ा सा बिठाने के लिए आप यहां पर स्लोरिंग कर सकते हैं अगर किसी को रोल के साथ इसू होता है तो आप क्या करें इसको हलका पकड़के नकालेंगे तो यह तूड यहां रखूंगा तो देखें बिल्कुल निप मेरे अब यह काम करें जब मैंने फाइल यूज किये तो यह मैं अपने जो फंक्षिन को खुद ही रिजॉल्फ कर रहता हूं कि किस तरी करें मुझे सेट करना है यहां पर मैंने इसका कनेक्शन भी कर दिया अब हम क्या करते हैं अब हम ऐसा करते हैं कि इसकी जो इलाइग है पॉलिटिव वाली जो आप यह देख पा रहे हैं इसको मैं करता हूं कुछ इस तरीके से कि यह इसके साथ जॉइंट हो जाए अगर आप देखें इसको मैं यू भी जॉइंट कर सकते हैं लेकिन बीच में कनेक्शन थोड़ा सा रह जाएगा तो हमने इसको अपनी तरफ मोड लिया कुछ इस तरीके से अब हम यहां पर सोल्डरिंग करते पर चले जाएंगे आपने यह पकड़ा बायर वही निप लेनी है इसकी निप लेनी है निप रखा यह जॉइंट और यह चीज़ खाट साय लखना है कि पंखा ना चल रहे हो आपके जहां पर आपके काम कर रहे हो कि कि बिल्कुल जल्दी से ठंड़ा हो जाता है यह आपके पास ओल्डर कि इसको यह इसी एंगल पर रखते हैं कि आई होग वीडियो में दिख रहा होगा कि इस तरह लखना है सोल लुतावा चले जाएगा इनने पर आपको रखना है ताकि आपका जो यह वायर है यह भी इस जगह से नहीं हिलेगा अगर आप कुछ इस तरीके से सूल्डरिंग कर देंगे तो कि इस चीए अब आप यहां पर देखेंगे मैं इसको तुर्ड़ा साफ कर दूँ तो भी यहां से साफ कर दूँ बीच में अलका सा मेरे पाग गया है अब मुझे इसको फिल करना है अब मैं उसको सूल्डरिंग की मदद से इसको फिल कर दूँगा ताकि इसकी कनेक्टिविटी क्या हो जाएगी मेंटेन रहेगी इसको मैं गया यहां पर यह रखा मैंने इस तरह जोइन किया और इसको मैं जोइन कर दूँगा इसके साथ इस वायर के साथ कि कि इस तरीके से रखा अपने हिसाब से और इसको ब्रेक कर दिया तो मेरी जो सोल्डरिंग है वह हो गई है मैं थोड़ा सा और इसका कनेक्शन थोड़ा मद्बूत कर दूँ कि बिल्कुछ साइड में है यह ठीक है यह काम कर लिए अब आपको अगर इसको स्मूथ करना है थोड़ा सा अब आपको करना कि अपना सोल्डर हलका से लेकर जाना है जब यह दिखे आपको कि यह लिक्विड फॉर्म में आना शुरू हो गए तो आपने बहाँ से हटा लेना है इसको कुछ इस तरीके से रख है जीए तो यह हम लोग सीख calibration करते हैं मैंने किया अदर ऑब यह मैं यह कुछ इस तरीके से और यह कि आप देखेंगे कि कहाँ पर यह उल्की ऑफनेस थी इसकें अन्दर सोल्डनेकें देदा और मैंने यहां पर इसको बिजल्कुल स्थी बना दिया अब यहां पर आगार आप देखिंगे तो बहुत आपको चीज़ें दिखी ढ़िए योगी जब जहां पर दाधा टांगए तो टांगी का मतलब यह कि जादा सोल्ड होता है ना वो जगह हमारी जादा वीग होती है कि वो खराब होती है तो इसको करने के लिए आपको वैसी रखना है पकड़के रखा हलकलका सा रखेंगे तो आटोमेटिकली वो अपनी जगह को एड़ेस्ट करता रहेगा तो इस तरी आटें टांहां तो ज्युवा शना जोइन कर दिया अगर मैं बोलूं को कि सब्खोर कर लेते हैं कि मेरे पास से कुछ ऐसी कीज़ है की इस तरीके से मेंने प्लेस कर लेता हूं मैंने इसको इस तरीके से लगा दिये अब मैं सब्सक्राइब कर थहा हूं कि जो मेरी वाय काफी दूर है अगर आप यहां पर देख पा रहे हैं हूं मैं सपोस्ट कर रहा हूं कि जो मेरी यह वायर है यह काफी दूर है इसको मैं इस तरीके से फूल कर देता हूं और इसको मैं कुछ इस तरीके से फूल कर देता हूं अगर आप यहां पर देखें कि यह वाली वायर है काफी दूर यह बल्ग कि आ принक करना के पास घर करना है इसको कि यहां पर रखें स९ लागाना है میں ने बता था इसको डखने आपको इस तरी के से रखना है और इसको इस तुरी केसे रखना मैं इसको इस वारे लाइन के ओपर सोल्ड करना जा रहा हूं ठीक है अब इसको यूं रखा अपने हलका सा रखा और यह जॉइंट हो जाएगा पकड़के रखने जिस तरह में आपको बताया था वाइरेंड हो गई है यहां पर मुझे रखना है इसको कुछ इस तरीके से जॉइंट कर दिया आइने ठीक है करने के बादव वाली लाइन को इस तरीके स्यॉइंट हो जाए्ट तरह रखना है और इसके सद्वाइन करते हुए लेते वे आना है कि इसको यहां पर जोइन कर देते हैं इसको सेट करते हैं पर चलते हैं यह बड़ा टांगा था तो इसको यह रखना है और कुछ यह इस तरीके से जॉइंट हो जाएं ठीक है इस तरीके से रखना है कि आपके पास जॉइंट होते वे सब चीदें चली जाएं ठीक है यहां पर आएंगे वर्टिकली मैं इसको रखूंगा इसको मैं कुछ इस तरीके से रखूंगा और यहां पर सोल्ड करते वे चले जाओंगा ठीक है यहां पर एक ही रोड़ा रही है मेरी यहां पर यह दो टाल के इस तरह रखना है यह आपके पास जॉइंट हो गया ठीक है थोड़ा स्मूध बनाने के इसको रखेंगे तो यह इस तरीके से जॉइंट हो जाए बिलकुल इसी तरीके से यहां पर भी जॉइंट एक बाकी है हम यहां पर कर देते हैं कि तो यह मैरे पास कुछ इस तरीके से जॉइंट हो गया दूसरा ओर बीक लग रहा है मैं इसको यहां पर अप्टम कि यह मेरे पास कुछ इस तरीके से कब्सक्त हो जाए और यह मेरे पास Whoa जाए विए तो आज की वीडियो में हमने से भी दू टेक्निक देखिए किस तरीके साब इनके सोडरिंग को रिमूव कर सकते हैं दूसरी चीज यह कि आप अगर कनेक्टिविटी करीब नहीं है तो आप इसकी कनेक्टिविटी को कैसे करीब कर सकते हैं तो मैंने इसको यहां से लेकर इसको यहां तक जॉइन किया है तो इस चीज का खाया लग रहा है अब आप बेशक आप चाहिए तो यहां पर वाइल लगा सकते हैं अभी तो हमने जो कनेक्शन है कुछ खास किये नहीं है इसको हम आपन कर लेंगे यहां से यहां से आप वाइल को इनपूर्ट दे सकते हैं ठीक और यहां से आप इसको कर लेंगे टाइट कर लेंगे कि अब बेसिक चीज़े देखिए कि आपनों करना आजा और किस तरीके से अधाने कैसे हटानी मैं दुबारा बता देता हूं जैसे के मुझे यह वाला कनेक्शन हटाना है पकड़के रखेंगे नेप इसकी रखनी है पकड़के ठीक है इसको रखेंगे और इसको में यहां पर करदेडा में आपने हैं इसको रखी है आप करना रही है और तो ऊल्क्तिस लिए प्लकिक्शन जाएगा को आप लोगों के लिए असान है इसको आज की विडियो में इसको लेटेश लिए